क्या आप जानते हैं कि Triber के टॉप मॉडल के प्राइस में आप एक प्री ओंड अर्टिगा भी ले सकते हैं? इस वीडियो में हम Triber और प्री ओंड अर्टिगा का कंपारेजन करके देखेंगे और ये find out करेंगे कि इन दोनों cars में से किसे लेना जादा sense बनाता है ट्राइबर की तरह Ertiga भी एक 7-seater car है ये ट्राइबर से बड़ी है और सबसे important Ertiga का engine भी ट्राइबर से जादा powerful है लेकिन एक pre-owned Ertiga और brand new ट्राइबर लेने में क्या-क्या फायदे और नुकसान होंगे आपको कितनी पुरानी Ertiga मिलेगी ये और ऐसे बहुत से questions जिनके answers आपको कभी भी नहीं मिले वो मिलेंगे आपको इस वीडियो में और साथ ही हम compare करेंगे इन दोनो cars के specifications और features को तो wait किस बात की Let's start with the price comparison लेकिन इससे पहले latest card news और reviews के लिए आप हमारे चानल को subscribe करना ना भूले Used Ertiga की बात करने से पहले चेक करते हैं Tribor के prices Tribor सिफ petrol engine के साथ आती है और इसे आप 4 variants में ले सकते हैं RXC, RXL, RXT और RXZ Tribor का सबसे affordable variant है Rs. 4.95 lakh का और सबसे expensive variant है Rs. 6.53 lakh का हमारी internal research के according Tribor के 4 variants में से RXZ वो variant है जो Bias के लिए सबसे ज़ादा suitable है अगर आप interested है ये find out करने में कि Tribor का यही variant क्यों लेना चाहिए तो आप हमारा Tribor Variants Comparison का वीडियो देख सकते हैं इसका link आपको इस वीडियो की description में मिल जाएगा Tribor RXZ का एक showroom price है Rs. 6.53 lakh और ये variant की on-road cost Rs. 7 से 7.5 lakh के अराउंड है इस price पे अगर आप certified अर्टिगा लेना चाहें तो हमारी online और offline research के according आप around 50,000 से 70,000 किलोमेटर चली 2015 या उससे नई अर्टिगा पेट्रोल ले सकते हैं यहां पे आपको ये बताना जरूरी है कि मारती सुदूकी ने October 2015 में last generation अर्टिगा का facelift लाउंच किया था इस वर्जन में cosmetic changes के अलावा एक नया top ZXI variant भी आड़ हुआ था जिसमें touchscreen infotainment system आया था 2015 model year की certified अर्टिगा facelift आपको within 7.5 lakh मिल जाएगी अब वक्त है ट्राइबर और 2015 अर्टिगा के specifications और features को compare करने का ट्राइबर और अर्टिगा में से अर्टिगा 275 mm यानि almost 1 foot जादा लंबी है लिकिन क्या आप जानते हैं कि ट्राइबर actually 2015 अर्टिगा से 44 mm जादा वाइड है इस लिहाज से ट्राइबर में अर्टिगा के comparison में shoulder room better होने का यानि middle room में तीन passengers के लिए जगा जादा होने का chance है अर्टिगा ट्राइबर से 42 mm जादा tall है और इस वज़े से इसमें जादा head room होगा ट्राइबर की तना अर्टिगा में भी लास्ट रो बच्चों के लिए ही जादा appropriate है और वैसे तो अर्टिगा ट्राइबर से length में बड़ी है लेकिन इस size increase का अर्टिगा को कोई major benefit नहीं होता दिख रहा ट्राइबर को in fact अर्टिगा से length में कम होने का ये advantage है कि इसे park करने के लिए जगा कम चाहिए ट्राइबर में last row completely remove करने का भी option है जिसकी वज़े से boot में काफी space है 625 liter to be precise तो अर्टिगा के comparison में इसकी length कम होने का impact इसके boot space पे नहीं है ट्राइबर पे अर्टिगा का एक major advantage है इसका engine जो ट्राइबर के engine से ज़्यादा बड़ा है और powerful और talky भी है हाला कि ट्राइबर अर्टिगा से छोटी है लेकिन क्यों भी कि ये भी 7 passengers बैठा सकती है तो engine output matter करता है अर्टिगा का engine ट्राइबर से 21 PS ज़्यादा power बनाता है और इसका talk भी 34 Nm ज़्यादा है बड़े engine और बड़े size की वज़े से अर्टिगा की claimed fuel efficiency ट्राइबर से 2.5 kmpl कम है वैसे तो अर्टिगा पेट्रोल में automatic transmission का भी option आता है लेकिन ये particular power train शायद उतनी easily used का market में available नहीं होगा जितना manual ट्राइबर में अभी Renault ने automatic का option नहीं दिया लेकिन as a 5-seater use करना चाहते हैं और इसका daily use करेंगे तो ट्राइबर लेना sensible रहेगा ये अर्टिगा से जाधा compact है इसकी claimed fuel efficiency better है और अर्टिगा से length में छोटे होने के बाद भी आप ट्राइबर में boot space या interior space पे जाधा compromise नहीं करेंगे लेकिन अगर आप अपनी कार को as a 7-seater use करना चाहते हैं और highway running जाधा है तो एक अच्छी condition वाली pre-owned अर्टिगा better option रहेगी क्योंकि इसका engine triber से जाधा powerful है जो 7 लोगों का weight better handle करेगा ये तो है अब तक का analysis अब next section में बात करेंगे इन दोनों cars के features की इन अर्टिगा VXI या उससे better variant ही consider करें जिसमें audio system body colored bumpers and door handles day night IRVM, remote central locking fog lamps, second row AC rear parking sensors और electrically adjustable and affordable ORVM जैसे features मिल जाएंगे ट्राइबर RX-Z में सब basic safety features तो आते ही हैं लेकिन उसके ऊपर ऐसे कई features आते हैं जो अर्टिगा VXI में नहीं आते जैसे projector headlamps, side airbags AC vents for 3rd row, LED DRL, cool storage 12V socket for 3rd row touchscreen infotainment system with Apple CarPlay android auto and rear parking camera rear wiper and washer and defogger वहीं अगर आप अर्टिगा VXI की बात करें तो इसमें आप steering mounted audio controls electrically foldable ORVMs fog lamps और second row armrest जैसे features मिलेंगे जो ट्राइबर में नहीं आते features के basis पे हम ये कह सकते हैं के touch screen infotainment system rear parking camera और side airbags ट्राइबर के कुछ ऐसे features हैं जो आप ERTIGA VXI में miss करेंगे और 2015 ERTIGA के case में steering mounted controls और electrically foldable ORVMs वो features हैं जो आप चाहें भी तो ट्राइबर में नहीं आएंगे purely on the basis of features ट्राइबर RXZ ERTIGA VXI से better value होगी अगर दोनों cars का on road price same रहता है ट्राइबर RXZ के same price पे अगर आपको ERTIGA ZXI या ZXI Plus मिल जाए तो ERTIGA एक better overall package साबित होगी तो अगर आपके लिए features काफी matter करते हैं और आपको ZXI Plus ERTIGA मिल रही है तो आपको pre-owned ERTIGA consider करनी चाहिए इस comparison के basis पे अगर आप TRIBOR या ERTIGA में से किसी एक car को लेने का मन बना चुके हैं तो अब हम आपको कुछ ऐसी important information देंगे जो शायद आपका decision अभी भी बदल दे एक दूसरे के उपर specs और features के अलावा भी new TRIBOR और used ERTIGA के कुछ और advantages और disadvantages जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए TRIBOR एक brand new car होगी तो उसकी history आप खुद लिखेंगे यानि first day से ही आपको car के बारे में in and out सब पता होगा ERTIGA की history आप मारती के service center से निकाल सकते हैं लेकिन अगर किसी car की service बाहर से हुई हो तो ये पता लगाना मुश्किल हो जाएगा कि उसमें क्या और कब repair हुआ है TRIBOR रेनो की 2 year 50,000 km की warranty में होगी और आपके पास standard warranty extend करवाने का भी option होगा ऐसा option used car में नहीं मिलता अगर आप ERTIGA किसी certified और organized used car dealer से लेते हैं जैसे मारती सुदू की true value या Mahindra first choice तो आपको इस पे 6 months या 1 year तक की limited warranty मिलेगी TRIBOR की maintenance cost especially पहले 2-3 साल में ना के बराबर होगी जब तक आप car को 30,000-40,000 km तक नहीं चलाएंगे तब तक कोई major service नहीं होगी और tires भी change नहीं होगे ERTIGA की case में आपको ये check करना होगा कि उसका wear and tear कैसा है इसके tires, battery condition, clutch और brakes जैसे wear and tear parts की कुछ life कम हो चुकी होगी आप TRIBOR के case में अपनी मर्जी का variant और body color ले सकते हैं लेकिन ERTIGA के case में ऐसा नहीं होगा New TRIBOR का loan एक used ERTIGA से कम rate of interest पे होगा तो same loan amount के लिए आप interest कम देंगे यानि आपकी EMI भी low होगी लेकिन अगर new TRIBOR लेने के कुछ फाइदे हैं तो used ERTIGA लेने के भी चार फाइदे हैं मारुतिका service network रेनो से बड़ा है तो जादा travel करने वाले लोगों के लिए ERTIGA लेने का ये advantage हो सकता है कि वो कहीं भी जाएं उन्हें service station मिल जाएगा ERTIGA की regular service भी TRIBOR से बहुत जादा expensive नहीं होगी although इसका engine और size TRIBOR से बड़ा है क्योंकि ERTIGA pre-owned car है तो इसकी insurance cost भी कम होगी ERTIGA की case में delivery भी instant होगी यानि अगर आपको कोई car पसंद आए तो उसकी payment कीजिए और तुरंद घर ले आईए तो ये तो थे इन दोनों cars को लेने के advantages हम hope करते हैं कि आपको कुछ और clarity हो गई होगी कि आपको इन दोनों cars में से कौन सी car लेनी चाहिए अब finally खतम होता है ये TRIBOR versus pre-owned ERTIGA का video clarity के लिए एक बार फेर आपको बता देते हैं कि TRIBOR उन लोगों के लिए जाधा suitable है जो लोग primarily city car लेने की सोच रहे हैं ERTIGA on the other hand उन लोगों के लिए जाधा suitable है जो अपनी car को long distance travel के लिए भी use करेंगे और इसकी last row को भी काफी use करेंगे तो इसी के साथ खतम होता है हमारा new TRIBOR और pre-owned ERTIGA का comparison इस video से related आपके क्या opinion है वो आप हमें नीचे comment section में बता सकते हैं in case आपके mind में कोई दो गाडिया हैं जिनमें आप confused हैं तो वो भी आप हमें comment section में बता सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि हमारा next comparison उनी दो कार्ज में हो thanks for watching